Hi friends, welcome to my channel. आप सभी को जय माता दी। तो आज हम आप सबके लिए लाए हैं gobhi ka pakoda रेसिपी, जिसको बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत टेस्टी लगता है ये। तो चलिए आज चाय के साथ बनाते हैं gobhi ka pakoda. और ठंड के मौसम में बहुत ही आसानी से मिल जाता है गोभी और बच्चे बड़े सभी पसंद करते हैं। तो आज की ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिए। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इस मज़ेदार रेसिपी को। तो यहाँ पे हम ले लिए हैं गोभी, 500 ग्राम गोभी लिए हैं और इसको अच्छे से धो लिए हैं पानी से। और ये देखिए छोटे-छोटे पीसेज में कट कर लिए हैं इसको। ये देखिए, तो यहाँ पे हम जो कुछ छोटे-छोटे कट किए हैं और कुछ में जो है ये जो डंठल है थोड़ा बड़ा है। तो अगर आप इसको रखना चाहते हैं तो रखिए और नहीं अच्छा लगता हो तो इसको इस तरह से जो है काट के निकाल लीजिए। तो इसी तरह से हम सारे जो हैं ये डंठल इसको काट देंगे। यहाँ पे देखिए तो हम सारे कट कर लिए हैं। बिल्कुल फ्रेश गोभी है। और मसाले में लिए तीन से चार हरी मिर्च, आठ से नौ लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक, थोड़ा सा धनिया का पत्ता और इन सभी को हम कूट लेंगे। और यहाँ पे ले लिए हैं एक पतीला, गोभी को जो है उबालना है तो यहाँ पे हम गोभी को उबाल लेंगे। और यहाँ पे डाल रहे हैं हम पानी। पानी यहाँ पे हम दो गिलास डाले हैं। ये देखिए, तो अब इसको हम चढ़ा देंगे गैस पे उबलने के लिए। तो यहाँ गैस जला लिए हैं और चढ़ा देंगे गोभी को उबलने के लिए। और यहाँ पे डाल रहे हैं हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच नमक और अब इसको हम ढक देंगे। और यहाँ पे गैस का फ्लेम जो है हम रखेंगे फुल। चार से पाँच मिनट पकाएंगे। ये देखिए, और चार से पाँच मिनट के बाद इसमें उबाल आ गई है। तो अभी हमारा गोभी जो है नहीं पका है तो यहाँ पे हम गैस का फ्लेम जो है लो कर देंगे और लो फ्लेम पे पकाएंगे, फिर से ढक देंगे।
और ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, आठ से नौ मिनट में गोभी जो है पक जाता है। तो यहाँ पे हम इस तरह से चेक कर लेंगे, ये देखिए कि हमारा गोभी जो है पका है या नहीं। तो इस तरह से छू के देख सकते हैं आप, देखिए कि हम गोभी टूट रहा है तो हमारा गोभी जो है पक गया है। तो यहाँ पे गैस का जो फ्लेम है हम बंद कर देंगे और गोभी को हम निकाल लेंगे सारे गोभी को। यहाँ ले लिए हैं एक प्लेट और इसमें जो है सारे गोभी हम निकाल लेंगे इस तरह से। ये देखिए तो सारे गोभी जो है हम निकाल लिए हैं। तो अब यहाँ पे हम ले लिए हैं एक बाउल और बाउल में डालेंगे चावल का आटा। यहाँ पे चावल का आटा का यूज़ कर रहे हैं हम, चावल का आटा ही डालेंगे। एक से डेढ़ कटोरी डालें चावल का आटा, थोड़ा सा अजवाइन, थोड़ा सा मंगरेल, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और ये अदरक लहसुन हरी मिर्च और धनिया का पत्ता। और अब डालेंगे इसमें पानी। पानी डाल के अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पे हमें घोल तैयार करना है। इसी तरह से जो है मिला लेंगे तो हमारा घोल हो गया है तैयार। और इसको ना ज़्यादा मोटा रखना है और ना ही ज़्यादा पतला, मीडियम में रखना है घोल को। और यहाँ पे डाल रहे हैं एक चम्मच हम नमक। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। और यहाँ पे गैस जला लिए हैं और चढ़ा दिए हैं कढ़ाई गर्म होने के लिए। इसमें डाल दिए हैं तेल। देखिए तो तेल हमारा जो है हो गया है गरम। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम हम कर देंगे बिल्कुल लो। और ये यहाँ पे ले लिए हैं गोभी और ये चावल के आटे से बना घोल। और अब इसमें हम एक एक गोभी डालेंगे और अच्छे से जो है ये घोल को इस पे लगाएँगे गोभी पे और इस तरह से डाल देंगे कढ़ाई में। यहाँ पे गैस जो है, हम गैस का फ्लेम जो है हम लॉक किए हैं, फुल पे ये जल जाएगा और अच्छा अच्छे से नहीं बनेगा पकौड़ा। तो इसी तरह से यहाँ पे हम आपको चार बना के दिखा रहे हैं। तो इस तरह से गोभी को लेना है और इस घोल में अच्छे से डुबा के लगा देंगे और इस डाल देंगे कढ़ाई में। तो ये देखिए यहाँ पे चार हम डाले हैं, बना रहे हैं। तो इसको हम पलट लेंगे अच्छे से इस तरह से। ये देखिए एक बार पलटने के बाद यहाँ पे हम गैस का फ्लेम जो है कर देंगे मीडियम, और मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है हमें इसे। और बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक इसको जो है पकाएंगे। और ये देखिए हमारा पकौड़ा जो है हो गया है बनके तैयार।
तो इस तरह से हम सारे pakode को निकाल लेंगे, बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए, ले प्लेट में। तो इस तरह से देखिए बना लिए हैं, कितना अच्छा लग रहा है पकोड़ा हमारा। तो इसी तरह से हम सारे pakode बना लेंगे। और ये देखिए हमारा पकोड़ा जो है बनके हो गया है बिल्कुल तैयार। तो देख के मुँह में पानी आ रहा है। तो चलिए इसको हम सर्व करते हैं pakode को। तो यहाँ पे हम चाय के साथ सर्व करते हैं। गर्मा गर्म चाय और गर्मा गर्म पकोड़ा बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में gobhi ka pakoda. और यहाँ पे आप टोमेटो सॉस या फिर हरी चटनी के साथ भी खा सकते हैं पकोड़ा को। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिए gobhi ka pakoda, बहुत ही टेस्टी लगता है ये खाने में। और यहाँ पे देखिए हम हम यहाँ पे तोड़ के दिखा रहे हैं आपको, अंदर से भी कितना अच्छा लग रहा है ये। और ये देखिए कितना क्रिस्पी बना है। तो ट्राई करने के बाद अगर आप लोग को पसंद आए मेरी ये रेसिपी तो मेरे वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा और जो लोग नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।